तो Hello friends, आपका स्वागत है L.H.Gaming में। और आज के इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं free fire max को बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया के साथ। तो मैं आपको पहले ही बता देता हूं कि ये जो गेम मैं आज ही कंपेयर करूंगा बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया के साथ, वो free fire max है, फ्री फायर नहीं है। Free fire max free fire का ही मैक्स वर्जन है, जिसे गरेना वालों ने कुछ दिन पहले ही रिलीज़ किया था। और free fire max का ग्राफिक फ्री फायर से अच्छा है, ऐसा गरेना वालों का कहना है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूं कि मैं इस वीडियो में किसी भी गेम की बुराई नहीं कर रहा हूं, दोनों ही गेम अपने जगह पर बेस्ट हैं। तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे गाली मत देना। और एक आखिरी बात कि अगर मैंने गलती से बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया यानी bgmi को pubg बोल देता हूं वीडियो में, तो प्लीज़ ये कंफ्यूज मत होना, क्योंकि दोनों गेम सेम ही हैं कुछ हद तक। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं दोनों गेम्स के ओपनिंग्स की, कि दोनों गेम कैसे ओपन होते हैं। तो free fire max में कुछ ज़्यादा चेंज नहीं हुआ है, जैसा फ्री फायर में था वैसा इसमें भी है, और वैसा ही bgmi में भी है, जैसा pubg में था वैसा इसमें भी है। और लॉबी की बात करें तो free fire max में ऐसा लॉबी है जो कि फ्री फायर जैसा ही है, बस थोड़ा बहुत थोड़ा चेंज है। और इसमें आपको एक और नया फीचर देखने को मिलेगा कि ये लॉबी 360 रोटेट हो जाता है, तो ये एक अच्छा फीचर है जो कि फ्री फायर में नहीं था। और इसमें आपको पीछे वो कार खड़ी दिख जाएगी जिसे आप रोटेट कर सकते हैं और उसे चेंज भी आप कर सकेंगे बाद में। और अब हम लोग बात कर लेते हैं गन्स की। तो free fire max के में 47 गन्स हैं और इसमें मैं क्रॉसबो और ग्रेनेड लॉन्चर को इंक्लूड करके बता रहा हूँ। और अब हम लोग बात कर लेते हैं मोड्स की और मैप्स की। तो फ्री फायर में तीन मैप्स हैं, एक बरमुदा, पर्तगरी और कलहारी। और इसमें दो मोड्स हैं, एक है बैटल रॉयल और एक है clash royale, sorry clash squad. और इसमें आपको ट्रेनिंग मोड भी देखने को मिलेगा। और इसमें एक और नया मोड है जिसमें कि आप अपना खुद का मैप क्राफ्ट करके खेल सकते हैं, तो एक बहुत ही अच्छा मोड है। हम लोग बात करते हैं bgmi की। तो bgmi का लॉबी कुछ इस तरह है। और अब हम लोग बात करते हैं इसके गन्स की। तो bgmi में कुल 48 गन्स हैं, मतलब कि free fire max से एक गन्स ज़्यादा है बस। और इसमें मोड्स की बात करते हैं तो bgmi में छः मैप्स हैं, ये लिविक, इरेंगल, सैनहॉक, मीरामार, विकेंडी और क्राकेन। और इसमें आपको मोड्स की बात करेंगे तो एक नया मोड आया है ईवो ग्राउंड में, रूनिक पावर। और ये मोड अभी ओपन नहीं होगा, ये दो दिन बाद ये ओपन होगा। और उसके बाद ये है टीम डेथ मैच एरिना की बात करें तो इसमें पांच मोड्स हैं। और उसके बाद बात करें आर्केड की, तो आर्केड में आपको तीन मोड देखने को मिलेंगे और एक नया मोड है एआई का, और इसमें एक metro royale भी आपको देखने को मिलेगा। तो bgmi में free fire max से ज़्यादा मैप्स हैं और मोड्स हैं।
और अब हम लोग बात करें गेम मनी की, तो ये फ्री फायर में आपको अगर डायमंड खरीदना होता है तो अस्सी रुपये में आपको मिलते हैं सौ डायमंड, और सबसे ज़्यादा आपको चार हज़ार रुपये में मिलते हैं छप्पन सौ डायमंड्स, मतलब कि ये कुछ सस्ते हैं। और अगर आप लोग इसमें इलाइट पास ख़रीदने जाते हैं तो इलाइट पास आपको मिलते हैं चार सौ निन्यानवे, मतलब कि लगभग पाँच सौ में आपको मिलेगा इलाइट पास। और इसमें आपको इलाइट पास ख़रीदने के बाद एक भी डायमंड वापस नहीं मिलेगा। आप इसमें देख सकते हैं कि आपको एक डायमंड भी वापस नहीं मिलेगा, मतलब आप चार सौ निन्यानवे दें के इलाइट पास लेंगे, उसके बाद आपके पास एक भी डायमंड बचेगा नहीं। अब हम लोग बात करते हैं bgmi की, तो bgmi में आपको पचहत्तर रुपये में साठ यूसी मिल रहा है, जो कि कम है free fire max से, क्योंकि free fire max में आपको अस्सी रुपये में ही सौ डायमंड मिल रहे थे, लेकिन इसमें आपको बहुत सस्ते में ही रॉयल पास मिल रहा है सिर्फ थ्री सिक्सटी यूसी में। और इसमें एक और फीचर है कि अगर आप लोग थ्री सिक्सटी यूसी देख के रॉयल पास ख़रीदते हैं तो आपको बाद में यूसी वापस भी मिल जाएंगे। आप जैसे जैसे मिशन कंप्लीट करेंगे वैसे वैसे आपको यूसी वापस भी मिल जाएंगे। तो ये बहुत ही अच्छा फीचर है bgmi में। और अब हम लोग बात करते हैं वेटिंग लॉबी की, तो फ्री फायर का वेटिंग लॉबी कुछ इस तरह है। आप इसमें देख सकते हैं ऊपर कि मैप नहीं दिख रहा है, वहाँ पे नो सिग्नल दिख रहा है। तो ये एक तरह से डिसएडवांटेज है free fire max में, क्योंकि लोग स्क्वाड में चाहते हैं कि वो मार्क कर ले पहले ही कि कहाँ पे कूदना है, क्योंकि बाद में उससे लड़ाई झगड़ा ना हो। और अब हम लोग बात करते हैं bgmi की, तो bgmi का लॉबी कुछ इस तरह है। आप देख सकते हैं इसमें मैप दिख रहा है। तो ऐसा अगर free fire max में भी होता तो बहुत ही अच्छा होता। और अब हम लोग बात कर लेते हैं प्लेन्स की, तो free fire max का प्लेन कुछ इस तरह होता है, आप देख सकते हैं। और बात कर लेते हैं मैप्स की, तो फ्री फायर में जो मैं मैप्स खेल रहा हूँ वो है बरमूदा मैप, और ये मैप बहुत छोटा है, लगभग चार किलोमीटर लंबा है। आप प्लेन से कूदते समय ऐसे दिखेंगे, देखिए आपके पैर के नीचे बोट आ जाएगा और आप सफरिंग करते हुए नीचे जाएंगे free fire max में। पैरासूट के साथ आपकी लैंडिंग कुछ इस तरह होगी। और अब हम लोग बात कर लेते हैं bgmi की, तो bgmi का प्लेन कुछ इस तरह होता है और उसका मैप ये है इरेंगल मैप जिसमें मैं खेल रहा हूँ। ये बहुत ही बड़ा मैप है, आठ किलोमीटर लंबा है और इसमें आप प्लेन से कूदते हुए ऐसे लगते हैं, मतलब इसमें आपको कोई बोट नहीं मिलता, बस खाली हाथ पैरासूट के साथ इसमें लैंडिंग इस तरह होती है। और अब हम लोग बात करें एनिमीज़ को मारने की, तो फ्री फायर्स में आप एनिमीज़ को जब मारने जाते हैं तो उसमें आपको रिकॉइलिंग बहुत कम ही देखने को मिलती है। जैसे कि आप एनिमीज़ को मारेंगे तो आपको देख सकते हैं आपका गन बिल्कुल भी हिलेगा नहीं, इसका रिकॉइलिंग बहुत ही कम है। और अब हम लोग बात कर लेते हैं bgmi की, तो bgmi में आपको अच्छा खासा रिकॉइलिंग देखने को मिल जाएगा, इसलिए इस गेम में एनिमीज़ को मारना थोड़ा ज़्यादा मुश्किल होता है।
और अब हम लोग बात कर लेते हैं व्हीकल्स की। तो फ्री फायर में आपको बहुत सारे व्हीकल्स देखने को मिलेंगे, जिसमें जो मैं चला रहा हूँ वो है, और इसमें आपको और भी बहुत सारे व्हीकल्स देखने को मिलेंगे, जिसमें मॉन्स्टर ट्रक, ये बाइक और ये एम्फीबियंस और एक जीप भी मिलेगा। और इसमें आपको लंबरगिनी भी देखने को मिल जाएगा और साथ में ये आपको एक टेंपू भी देखने को मिल जाएगा। और वहीं बात करें bgmi की, तो bgmi में आपको ये वाला कार जो कि मैं चला रहा हूँ, ये बुलेट प्रूफ वाला, और इसमें आपको ये वाला भी कार देखने को मिलेगा जिसका नाम मुझे नहीं पता। और इसमें आपको और भी बहुत सारे व्हीकल्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि बोट, जीप, मोटर बोट और बगी। और इसमें आपको दो बाइक्स भी देखने को मिल जाएंगे। हमें free fire max में चिकन डिनर कुछ इस तरह मिलता है, जिसे ये लोग बूया कहते हैं। और बूया मिलने के बाद आपको एक बंदा दिखेगा जो गंजेरी जैसा दिखता है और वो अपना हाथ हिलाएगा। और हमें बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया में चिकन डिनर कुछ इस तरह दिखता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि हम और भी ऐसे वीडियो लाते रहे। तो अब हम लोग मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।